दोस्तों, सपने हम सभी देखते हैं, कभी सोते हुए तो कभी जागती आँखों से। हर एक सपना अपने आप में खास होता है और हर एक सपने का कोई विशेष अर्थ भी होता है। हमारे सपनों में कई ऐसी चीज़ें आती है जो कि हमें कुछ न कुछ संकेत ज़रूर देती है और भविष्य में घटने वाली घटनाओं के बारे में सचेत भी करती है। सपने में दिखाई देने वाली वस्तुओं में निहित संदेश के विषय में हम समझ नहीं पाते हैं और कई बार हमारा बहुत बड़ा नुकसान तक हो जाता है और हमारे हाथ में कुछ नहीं आ पाता है। पशु और पक्षी भी हमें सपनों के माध्यम से कुछ विशेष संकेत देते हैं। इस सृष्टि में कुछ ऐसे पशु पक्षी है जो कि अपने आप में विशेष है और ईश्वर ने उन्हें कुछ न कुछ विशेष कार्य के लिए ही चुना है। इसी तरह कुछ पशु पक्षी भी सपनों के माध्यम से कुछ विशेष संकेत देते हैं। ये संकेत शुभ या अशुभ दोनों ही प्रकार के होते हैं। ये कभी हमारे धन से संबंधित होते हैं तो कभी हमारे प्रेम संबंधों से या फिर पारिवारिक संबंधों से जुड़े होते हैं। आज हम एक ऐसे ही विशेष प्राणी के विषय में जानेंगे जो हमारे सपनों में आकर हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं के लिए आगाह करता है और शुभ अशुभ की जानकारी देता है। वह विशेष प्राणी है सांप। तो चलिए जान लेते हैं सपने में सांप दिखाई देने के क्या कारण हो सकते हैं। आमतौर पर सांप को धूर्तता, धोखा तथा दुष्टता का प्रतीक माना जाता है। इसलिए सपने में सांप दिखाई देने के शुभ संकेत कम तथा अशुभ संकेत ज़्यादा होते हैं। लेकिन भविष्य पुराण में सांपों को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ऐसा माना जाता है कि सांपों में एक विशेष शक्ति होती है। उसे भविष्य में होने वाली घटनाओं की पहले से ही जानकारी होती है और यही नहीं, सांपों को पूर्व जन्म के विषय में भी ज्ञान होता है। आइए देखते हैं सांप और क्या क्या संकेत देते हैं। पहली बात, यदि सपने में आपको मरा हुआ सांप दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह है कि आपके जीवन से बाधाएँ और संकट जल्दी ही दूर होने वाले हैं। दूसरी बात, सपने में यदि हम सांप को पकड़ते हुए दिखाई देते हैं तो यह भी शुभ संकेत होता है। यह इस बात की ओर इशारा करता है कि भविष्य में आप अपनी मेहनत से अतः धन संपत्ति प्राप्त करेंगे और आप उसे अच्छी तरह से इस्तेमाल भी करेंगे। तीसरी बात, सपने में सांप उड़ता हुआ दिखाई दे तो यह उन्नति और प्रगति का प्रतीक होता है। चौथी बात, कहते हैं कि सांपों को बराबर दिखाई नहीं देता है, लेकिन सांपों का और रंगों का भी निकट का नाता है। यदि सपने में बार बार काले रंग का सांप दिखाई देता है तो ये इस बात का प्रतीक है कि हमें काल सर्प दोष है, लेकिन हमारे ज्योतिष शास्त्र में इसका भी निवारण बताया गया है। सपने में हरे रंग का सांप दिखाई देता है तो ये एक शुभ संकेत है और यह निकट भविष्य में हमारे साथ घटने वाली किसी अच्छी घटना की ओर इशारा करता है। इसी तरह सपने में सफ़ेद रंग का सांप दिखाई देना शुभ संकेत है, इससे हमें धन की प्राप्ति होती है। पांचवी बात, यदि हम सपने में सांप को किसी से डरकर भागते हुए देखते हैं तो एक अशुभ संकेत माना जाता है। इसका अर्थ यह है कि आपको आपके शत्रुओं से धोखा है। छठी बात, इसी तरह यदि हम अपने सपने में सांप को काटते हुए या अपना पीछा करते हुए देखते हैं तो ये किसी अशुभ घटना की सूचना होती है।
सपने में नाग नागिन का जोड़ा दिखाई देता है तो यह इस बात का संकेत है, हमारे पूर्वज हमें सूचना दे रहे हैं कि अपने कुल देवी देवता की उपासना करनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि हम किसी कारणवश ऐसा नहीं कर रहे हैं और उनके प्रति अपना दायित्व और कर्तव्य भूल रहे हैं, इसलिए नाग नागिन के ज़रिए वे ये संदेश देना चाहते हैं। सपने में यदि सांप के बच्चे दिखाई देते हैं तो आपको एक साथ कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। हालाँकि ये बहुत छोटी छोटी समस्याएँ होगी, जिनका निवारण भी हो जाएगा। सपने में सांप और नेवले की लड़ाई होते हुए देखते हैं तो ये इस बात की ओर इशारा करता है कि आपके सामने आपके गुप्त शत्रु का खुलासा हो जाएगा और उसके साथ आपकी लड़ाई भी होगी। सांप या नाग शिवजी को बहुत प्रिय है, इसलिए आपको सपने में यदि सांप को शिवलिंग से लिपटा हुआ देखते हैं तो भगवान शिव की आपको कृपा प्राप्त होगी और आपकी कोई विशेष मनोकामना भी अवश्य पूर्ण होगी। तो दोस्तों, ये थे वो सांप को सपने में देखने के अलग अलग अर्थ। क्या आपने भी सांपों को सपने में देखा है? अगर देखा है तो कैसी अवस्था में देखा है? हमें कमेंट में अवश्य बताएँ।